Hey guys welcome to my channel. आज मैं शेयर करने वाली हूँ शादी में जाने के लिए makeup look जिससे wedding guest party makeup look. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट मैं स्किन केयर करूँगी, तो उसके लिए मैं यहाँ पे ले रही हूँ टोनर और ये है ब्लू हेवन का टोनर। अच्छे से फेस को प्रेप करेंगे टोनिंग करके। इसके बाद मैं फेस को अच्छे से मॉइस्चराइज करूँगी। गाइस मुझे बहुत टाइम के बाद टाइम मिला था वीडियो शूट करने का। इससे पहले कभी किसी रीज़न की वजह से तो कभी किसी रीज़न की वजह से मैं वीडियो शूट नहीं कर पाई थी, और फाइनली अब से गाइस मैं रेगुलर वीडियो डालूँगी। एंड या तो आज मैं यही wedding guest makeup look share करने वाली हूँ। तो फर्स्ट टाइम गाइस मैं यहाँ पे you know wax try करने वाली हूँ, आईब्रो वैक्स। कई लोगों को पता होगा, कई लोगों को नहीं पता। तो ये जो सफ़ेद कलर का था वो था आईब्रो वैक्स, उसको बोलते हैं। उससे क्या होता है ना कि बहुत अच्छे से आईब्रो फिल हो जाता है। ये ना बड़े बड़े पार्लरों में इसका यूज़ किया जाता है, बहुत अच्छी फिनिशिंग आती है। तो आज फर्स्ट टाइम मैंने ट्राई किया एंड मुझे काफ़ी अच्छा लगा। अगर आप फर्स्ट टाइम ट्राई कर रहे हो ना तो डार्कर शेड का यूज़ मत करना, आप जो उससे लाइक लाइटर शेड था उसका यूज़ करना। मैंने थोड़ा डार्कर यूज़ कर लिया था, बट बाद में मैंने उसको ठीक भी कर लिया था। एंड इसके बाद गाइस डिफाइन लुक आईब्रो को देने के लिए मैं यहाँ पे ओलिविया पेन स्टिक जो कंसीलर है उसके हेल्प से अच्छे से you know conceal कर लूँगी और फिर उसको ब्रश के हेल्प से ब्लेंड कर लूँगी। ब्लेंड अच्छे से करना है, ठीक वैसे ही अगर आप टेस्ट की तैयारी अच्छी करते हो तो आपका टेस्ट अच्छा जाता है, तो आई मेकअप भी आपका अच्छा होगा अगर आपका बेस अच्छा बनेगा तो। इसके बाद मैं यहाँ पे ये आई शेडो पैलेट ले रही हूँ, इसमें से मैं ये ऑरेंज शेड ले रही हूँ। जी हाँ, मैं ऑरेंज शेड ले रही हूँ एज ए ट्रांजिशन शेड। उसको मैं फर्स्ट क्रीज के आउटर साइड से स्टार्ट करूँगी और उसको अच्छे से ब्लेंड करते हुए इनर कॉर्नर के साइड जाऊँगी और अच्छे से ब्लेंड कर लेना है। इसके बाद मैं यहाँ पे मैबलिन का काजल ले रही हूँ और एज ए आईलाइनर अप्लाई करूँगी आई के आईलिड पे और इसको ना फिर स्मर्च भी करना है अच्छे से। ये है ब्लू शेड और मैंने लिया है पेंसिल ब्रश। पेंसिल ब्रश के हेल्प से गाइस बहुत अच्छे से ये जो काजल है ना स्मर्च हो जाता है। मैंने ब्लू शेड इसलिए लिया है because जो मेरा साड़ी है वो नेवी ब्लू है, तो ब्लैक एंड ब्लू कलर को जब आप मिक्स करते हो ना तो नेवी ब्लू में कन्वर्ट हो जाता है। गाइस मैंने वन आई को टर्न कर लिया है, तो इस आई को मैं अच्छे से टर्न करके दिखाती हूँ। इसके बाद फिर मैंने यहाँ पे shimmer shade sorry shimmery shade लिया था, गोल्डन सिमरी शेड, और उसको ब्रश के हेल्प से अच्छे से अपने आईलिड पे अप्लाई किया। एंड इसके बाद मैं यहाँ पे गोल्डन गोल्डन शेड ले रही हूँ और उसको मैं अपने आइज़ के आईलिड पे फिंगर के हेल्प से आराम से ग्लिटर जो है उनको अप्लाई कर लूँगी। एंड या इसके बाद गाइस फिर मैबलिन का मस्कारा लेके अच्छे से अपने आईलैशेस को कोट कर लेना है। और आप देख सकते हो गाइस बहुत ही प्यारा आई लुक यहाँ पे टर्न आउट हो गया है। अब गाइस जैसे कि हमने आई मेकअप डन कर लिया है तो फेस को अच्छे से क्लीन कर लेना है। एंड मैं आपको बता दूं, पहले ही मैंने यहाँ पे कंसीलर सॉरी मॉइस्चराइज़र का अप्लाई कर लिया था, बट फेस को क्लीन करने की वजह से मॉइस्चराइज़र वहाँ का उड़ गया है, तो इसलिए दोबारा मैंने मॉइस्चराइज़र का यूज़ किया। एंड इसके बाद गाइस मैंने एन वाई का यहाँ पे प्राइमर लिया है और फेस को अच्छे से प्राइम करना है।
और जब जब भी आप मेकअप करते हो ना तो फेस को प्राइमर ज़रूर किया करो, नहीं तो फेस ख़राब हो सकता है। और इससे क्या होता है कि बेस भी आपका काफ़ी अच्छा बनता है प्राइमर का यूज़ करने से। इसके बाद मैंने यहाँ पे डार्क कंसीलर लिया। ज़रूरी नहीं कि आप ऑरेंज कंसीलर का ही यूज़ करो, आप डार्क कंसीलर का भी यूज़ कर सकते हो अगर ज़्यादा पिगमेंटेशन का इशू नहीं है तो, जस्ट लाइक मी। एंड बस उसको फिर ब्रश के हेल्प से मैंने ब्लेंड कर दिया है। गाइस ये छोटे छोटे टिप्स एंड ट्रिक्स होते हैं मेकअप को फ्लॉलेस बनाने का, तो आप अगर पूरा वीडियो वॉच करोगे तो आपको बहुत सारे टिप्स एंड ट्रिक्स पता लगेंगे। एंड इसके बाद मैं यहाँ पे एन वाई का फाउंडेशन ली हूँ, इसको ब्रश के हेल्प से मैं अपने फेस के ऊपर अप्लाई कर रही हूँ। एन वाई के जो ये डब्बी है ना, मुझे लाइक ये बेकार लगता है, बट फाउंडेशन अच्छा है because उसको निकालना पड़ता है तो ब्रश के हेल्प से निकालना पड़ता है। खैर एनीवेज इसको फिर अच्छे से ब्रश के हेल्प से ब्लेंड कर लेना है। आराम आराम से ही करें, ज़्यादा फास्ट नहीं, और बहुत ज़्यादा फाउंडेशन का यूज़ नहीं करना है, हल्का हल्का फाउंडेशन का आप यूज़ करें। और नेक एरिया को गाइस कभी भी स्किप नहीं करना है, नेक पे भी आपको अप्लाई करना है। एंड इसके बाद मैं यहाँ पे स्विस ब्यूटी का कंसीलर ले रही हूँ, इसको अंडर आई पे अप्लाई करूँगी। अंडर आई पे गाइस हमेशा ही कंसीलर का यूज़ करें, वहाँ पे फाउंडेशन का यूज़ ना करें, because concealer थोड़ा फाउंडेशन से ठीक होता है और वो काफ़ी अच्छा you know finishing भी देता है और अंडर आई पे क्रीज भी नहीं बनता है, तो इसलिए वहाँ पे कंसीलर का यूज़ करें और फिर उसको आराम आराम से ब्रश के हेल्प से ब्लेंड कर लें। एंड आप देख सकते हो कि कितनी अच्छी फिनिशिंग आई है। अंडर आई पे गाइस जो कंसीलर होता है ना, थोड़ा लाइटर लिया जाता है फाउंडेशन से, ताकि काफ़ी अच्छा लगे दिखने में। इसके बाद मैं यहाँ पे कंसीलर ली हूँ, कंटूर कंसीलर एन वाई का, इसको चिक पे नोज़ पे अप्लाई किया है। I know ये बहुत ज़्यादा डार्कर नहीं है, बट मेरे स्किन टोन से तो ये डार्क है, तो इसलिए गाइस मैंने इसे कंटूर किया है। और इसको एक स्मॉल ब्रश के हेल्प से मैंने नोज़ को अच्छी सी फिनिशिंग दी है कंटूर करके। एंड फिर चिक पे भी हल्का हल्का मैंने यहाँ पे ब्लेंड कर लिया है। इसके बाद गाइस मैंने यहाँ पे एक रेड कलर की टिंट लिपस्टिक ली थी और उसको बस अपने चिक पे अप्लाई किया एंड ब्लेंड कर लिया, because आजकल बहुत ज़्यादा ट्रेंड में है एंड ये काफ़ी अच्छा भी लगता है लिक्विड फॉर्म में ब्लश। एंड इसके बाद गाइस मैं यहाँ पे कॉम्पैक्ट ली हूँ ब्लू हेवन का, और स्मॉल ब्रश के हेल्प से ही गाइस मैं काफ़ी आराम आराम से इसको you know set कर रही हूँ अपने अंडर आई को। और बिग ब्रश के हेल्प से बाकी के पार्ट्स पे मैं कॉम्पैक्ट को अप्लाई कर लूँगी। बस वहाँ पे ज़्यादातर यूज़ करूँगी जहाँ पे मैंने कंसील किया है। इसके बाद मैं यहाँ पे ब्लू हेवन का ब्लश ले रही हूँ और इसको नोज़ से लेके पूरे चिक पे अच्छे से ब्लश कर लेना है। वो होता है ना, लाइफ में अगर कोई रंग ना हो तो लाइफ एकदम बेरंगी सी लगती है, तो इसलिए चेहरे के ऊपर ब्लश ना हो तो चेहरा आपका मुरझाया हुआ सा लगता है, तो ज़रूर अप्लाई करें। इसके बाद गाइस मैंने काजल लगा लिया अपनी आँखों में, और काजल लगाने के बाद मेरी आँखें और भी खूबसूरत हो गई। लास्ट स्टेप गाइस लिपस्टिक का है, तो मैंने यहाँ पे हुडा ब्यूटी का रेड लिपस्टिक लगाया। रेड लिपस्टिक के साथ भी गाइस बहुत अच्छा लुक लग रहा था, बट मुझे लिपस्टिक को न्यूड करना था, हर एक चीज़ लाउड बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता, सो इसलिए। एंड मैंने यहाँ पे हुडा ब्यूटी का लिपस्टिक लिया न्यूड, और उसके बाद गाइस मैंने उसको न्यूड कर लिया। फिर मैंने यहाँ पे हाइलाइटर से अपने हाई पॉइंट्स को लाइटिंग कर ली। And this is the final look guys.
वाह मुझे तो ये लुक बहुत अच्छा लगा। आपको कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा। एंड हाँ प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। एंड चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले। एंड आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। फिलहाल के लिए बाय बाय।